So hello student, how are you doing? आज हम क्लास टेंथ का life processes वाला चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है? तो देखते हैं, आपको मजा आने वाला है। गुड, तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि जो life processes हैं इनका मतलब क्या है, ठीक है? तो life processes में हम उन सारी प्रोसेसेस की बातें करेंगे जिनसे हम लिविंग स्टेट में रह पाते हैं, ठीक है? For example respiration, digestion, excretion, circulation. तो ये सारे जो सिस्टम है हमारे बॉडी के अंदर, हम आज इनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इसके साथ साथ हम प्लांट के अंदर जो photosynthesis होती है जिसपे सारे एनिमल डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट हैं, हम उसकी बात भी यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है? तो लाइफ प्रोसेस शुरू होने से पहले हम पहले बात कर लेते हैं कि लाइफ का मतलब क्या है या अलाइव होने का मतलब क्या है। तो यहाँ पे हम दो चीजें पढ़ते हैं, एक होता है कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लाइफ, ठीक है, और दूसरा होता है defining features of life, defining features of life. तो कैरेक्टरिस्टिक ऑफ लाइफ का मतलब है कि इन सारे कैरेक्टरिस्टिक को के बारे में हम समझ के बोल सकते हैं कि this particular being could be a living being, ठीक है, लेकिन हम डेफिनेटली नहीं बोल सकते हैं कि ये लिविंग बीइंग होगा। और ये सारे कैरेक्टर हैं जैसे ग्रोथ, रिप्रोडक्शन, ठीक है, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, मूवमेंट, तो ये सारे जो कैरेक्टरिस्टिक हैं ये लिविंग बीइंग के कैरेक्टरिस्टिक हैं, बट वो डिफाइनिंग फीचर नहीं है, ठीक है। तो लाइफ का डिफाइनिंग फीचर क्या होता है? डिफाइनिंग फीचर होता है सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन। इसका मतलब है कि अगर कोई भी ऑर्गेनिज्म सेल के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, उसके बॉडी के अंदर सेल्स हैं, उसकी बॉडी सेल से बनी हुई है, तो ये डेफिनेटली लिविंग ऑर्गेनिज्म होगा, ठीक है। अगर इसकी बॉडी के अंदर सेल हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि सेल के अंदर मेटाबॉलिज्म होती है, नए कंपाउंड बनते हैं, पुराने ब्रेक होते हैं, ठीक है, रेस्पिरेशन की प्रोसेस होती है, ये सारी चीज़ें होती हैं, मतलब मेटाबॉलिज्म होती है। तो इसका मतलब है कि हम सेल की जगह पे हम ये भी बोल सकते हैं कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर मेटाबॉलिज्म होती है, है ना। तो ये दो फीचर हैं, मेटाबॉलिज्म and cellular organisation, जिनको हम लिविंग बीइंग का डिफाइनिंग फीचर बोलते हैं, ठीक है। अगर मेटाबॉलिज्म प्रेजेंट है या सेल के जैसे स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट है तो जो भी, जिस भी बीइंग को हम ऑब्जर्व कर रहे हैं वो कैसा है, लिविंग बीइंग है, ठीक है। तो cellular organisation and metabolism living organism की डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं नॉन लिविंग्स की, ठीक है। तो ऑब्वियसली नॉन लिविंग के अंदर सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन नहीं होगा या फिर जो मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस है ये नहीं होगी, और जो डिफाइनिंग कैरेक्टर हैं वो रिजेंबल कर सकते हैं, है ना, ऐसा हो सकता है। जैसे आप देखते हो कि जो सैंड माउंड होता है या सैंड का जो ढेर होता है, है ना, तो वो हर एक बरसात के सीजन में वो बड़ा होता चला जाता है, है ना। तो हम बोल सकते हैं कि इसके अंदर ग्रोथ हो रही है, बोल सकते हैं कि इसके अंदर ग्रोथ हो रही है। लेकिन ये सैंड का जो ढेर है ये लिविंग ऑर्गेनिज्म तो नहीं है ना, ठीक है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं वायरस की। तो जो वायरस होते हैं, है ना, वायरस तो आपने सुना ही होगा, और इस टाइम पे तो एक महान वायरस जिसने सबको परेशान कर रखा है, जिसकी वजह से आपको ऑनलाइन क्लास लेनी पड़ रही है, है ना, ठीक है। तो जो ये वायरस है ये लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में होते हैं। क्यों होते हैं लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में? क्योंकि जब ये सेल के बाहर रहते हैं तो ये नॉन लिविंग की तरह बिहेव करते हैं, पार्टिकल की तरह बिहेव करते हैं, और जैसे ही ये लिविंग सेल में एंटर करते हैं तो लिविंग सेल की मशीनरी को टेक ओवर कर लेते हैं, और ये एक तरह से क्या करते हैं, लिविंग सेल की मशीनरी को कंट्रोल करके खुद मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो इनमें अपना कोई रिप्रोडक्शन सिस्टम नहीं होता है, ये सेल की मशीनरी को यूज करके मल्टीप्लाई करते हैं और इनका नंबर बढ़ता जाता है, ठीक है। तो जो वायरस हैं वो लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में है, neither neither they are living nor non living, ठीक है। और जो वायरस होते हैं इनके दो पार्ट होते हैं इनके अंदर। एक तो होता है इनका जेनेटिक मटेरियल। जेनेटिक मटेरियल से मतलब है कि इनके अंदर या तो डीएनए हो सकता है, ठीक है, या फिर इसके अंदर आरएनए हो सकता है। किसी भी वायरस में दोनों चीजें नहीं होती हैं। जबकि अगर हम आ, हमारी बात करें, ह्यूमन बीइंग्स की बात करें, तो हमारे अंदर डीएनए हमारा जेनेटिक मटेरियल होता है और आरएनए भी होता है जो कि प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है, डीएनए के एक्सप्रेशन में हेल्प करता है, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है आपको? ठीक है। लिविंग की बात हमने करी ली है, तो लिविंग, नॉन लिविंग और वायरस, ये तीन चीजों की बात हमने इसमें कर ली है, ठीक है, गुड।
इसके बाद हम बात करते हैं कि वो कौन-कौन सी प्रोसेसेस हैं, कौन-कौन सी प्रोसेसेस हैं जिनसे हम लिविंग स्टेट में रहते हैं। तो सबसे पहली प्रोसेस जो हम इसमें पढ़ने वाले हैं वो है आपकी न्यूट्रिशन। तो न्यूट्रिशन ये दो तरह का है, एक है ऑटोट्रॉफिक और दूसरा है हेटेरोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन मतलब जैसे प्लांट्स के अंदर होता है, तो प्लांट्स photosynthesis करते हैं और वो photosynthesis की हेल्प से अपना फूड खुद बनाते हैं, तो इसलिए हम प्लांट को बोलते हैं कि प्लांट में ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता है, ठीक है। इसके अलावा आपने ब्लू ग्रीन एल्गी का नाम सुना होगा, जिसको हम शॉर्ट में बीजीए बोलते हैं। तो बीजीए भी फोटोसिंथेटिक होते हैं, है ना। तो इनके अंदर भी photosynthesis की प्रोसेस होती है और ये भी ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। इनको हम, एक और नाम है इनका, इनको हम साइनोबैक्टीरिया भी बोलते हैं। तो ब्लू ग्रीन एल्गी और जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं और प्लांट, ये सारे photosynthesis कर सकते हैं, अपना फूड खुद बना सकते हैं। और दूसरे आ, दूसरे पार्ट में जो हेटेरोट्रॉफिक है, इसमें मोस्ट ऑफ एनिमल्स होते हैं, है ना। तो मोस्ट ऑफ एनिमल्स हैं जो कि हेटेरोट्रॉफ्स हैं, मतलब वो अपना खाना खुद नहीं बना सकते, वो या तो प्लांट पे डिपेंडेंट होते हैं, या तो वो प्लांट्स पे डिपेंडेंट होते हैं या फिर वो अदर एनिमल्स पे डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है। तो दोनों ही केस में प्रॉब्लम होती है। अगर वो प्लांट पे डिपेंडेंट है तो इसका मतलब है वो हर्बीवोर्स है, अगर वो अदर एनिमल पे डिपेंडेंट है तो वो कार्निवोरस है, है ना। तो इनको हम हर्बीवोर्स और इनको हम कार्निवोर्स बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद बात आती है डाइजेशन की। तो डाइजेशन भी जैसे हम बोल सकते हैं intercellular digestion and intracellular digestion, तो दो तरह का होता है, मतलब एक आउटसाइड द सेल और एक इनसाइड द सेल होता है, ठीक है। और यहाँ पे हमें जो डाइजेशन की प्रोसेस पढ़नी है वो ह्यूमन बीइंग के रेफरेंस में पढ़नी है, ठीक है। तो हम किस तरह से फूड को मतलब च्यू करते हैं, किस तरह से एंजाइम उन पे एक्ट करते हैं, ये सारी चीजें हम इस डाइजेशन की प्रोसेस में पढ़ेंगे। तो बेसिकली डाइजेशन में क्या होने वाला है कि जो फूड पार्टिकल्स हैं या भी जो भी फूड के कॉन्स्टिट्यूएंट हैं, जैसे प्रोटीन हो गया आपका, प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट, है ना, तो ये सारी चीजें आप फूड में कंज्यूम करते हैं और इन इस फूड का होता है ऑक्सीड ऑक्सीडेशन, और फूड के ऑक्सीडेशन से एनर्जी रिलीज होती है और इस एनर्जी को आप यूज करते हैं अपनी डे To डे एक्टिविटीज के लिए, बॉडी की ग्रोथ के लिए, ठीक है। तो फूड का ऑक्सीडेशन हो रहा है, एनर्जी रिलीज हो रही है। तो अब ये दो प्रोसेस एक साथ आ जाती है इसमें कि जब हम फ़ूड के के जो बिगर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं उनको ब्रेक करके स्मॉलर कंस्टिट्यूएंट में सिंपल एब्जॉर्बेबल फॉर्म में कन्वर्ट करना डाइजेशन होता है। फिर उन सिंपल एब्जॉर्बेबल फॉर्म में जो भी जो भी कंस्टिट्यूएंट है उनको ऑक्सीडेशन करके एनर्जी रिलीज़ करने को हम रेस्पिरेशन बोलते हैं, ठीक है? तो ये पार्ट मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ। तो आपने जो भी प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइड्रेट लिया तो ये पहले कन्वर्ट हो जाते हैं सारे के सारे ग्लूकोज में, और फिर ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है, उससे एनर्जी निकलती है और वो एनर्जी अपने डे To डे लाइफ में यूज़ होती है, ठीक है? तो ग्लूकोज के ऑक्सीडेशन से एनर्जी रिलीज़ होने की प्रोसेस को हम क्या बोल रहे हैं? रेस्पिरेशन। और जो भी हम फ़ूड कंज्यूम कर रहे हैं इसके ब्रेकडाउन से ग्लूकोज बनने की प्रोसेस को हम सबको क्या बोल रहे हैं? डाइजेशन, ठीक है? क्लियर है? तो कार्बोहाइड्रेट जो अगर हम फ़ूड में यूज़ करते हैं तो वो डायरेक्टली ब्रेक होके ग्लूकोज बना देता है। अमाइनो एसिड अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो amino acid basically protein use कर रहे हैं तो प्रोटीन ब्रेक होके अमाइनो एसिड बनाएगा और अमाइनो एसिड फिर ग्लूकोज बनाएँगे और ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होगा, ठीक है? फैट अगर हम कंज्यूम कर रहे हैं तो उससे फैटी एसिड और ग्लिसरॉल बनेगा, फिर उनका ऑक्सीडेशन होगा और उनसे एनर्जी रिलीज़ होगी। तो इस तरह की ये प्रोसेस हमें पढ़ना है। फिर आपका नेक्स्ट है एक्सक्रीशन। तो जो भी हमारी बॉडी में अनडाइजेस्टेड अनएब्जॉर्ब्ड मटेरियल होता है वो पीरियोडिकली रिमूव होता रहता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? एक्सक्रीशन, ठीक है? तो हमारी बॉडी में बहुत सारे एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर हैं। फॉर एग्जांपल हम जब सांस लेते हैं तो CO2 release करते हैं, है ना? स्वेटिंग करते हैं तो स्वेटिंग से भी हमारी बॉडी से सॉल्ट निकल रहा है, वाटर निकल रहा है, ठीक है? और डिफिकेशन करते हैं एनस के थ्रू जो भी अनडाइजेस्टेड अनएब्जॉर्ब फ़ूड है उसको रिमूव करते हैं। तो ये सारे हमारे एक्सक्रीशन के पार्ट है, ठीक है? ट्रांसपोर्टेशन और सर्कुलेशन। अब आप देखें कि हमारी बॉडी का जो स्ट्रक्चर है तो आपका स्टमक कहीं पे है जिसमें डाइजेशन हो रहा है, टीथ यहाँ पे है जहाँ पे आप फ़ूड को च्यू कर रहे हो और वो अंदर जा रहा है, है ना? और फिर इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब हो रहा है, एब्जॉर्ब होने के बाद लीवर में ब्रेक डाउन हो रहा है, एनर्जी रिलीज़ हो रही है, वो जगह जगह जा रही है। तो और हमारी बॉडी में हर एक पार्ट को एनर्जी चाहिए, चाहे आपका ब्रेन हो, चाहे किडनी हो, चाहे लीवर हो, चाहे हार्ट हो, हर एक बॉडी पार्ट को फंक्शन करने के लिए एनर्जी चाहिए, मसल्स को भी एनर्जी चाहिए, ठीक है? तो तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो ये जो एनर्जी जो प्रोड्यूस होगी, ठीक है, ये कहाँ पे प्रोड्यूस होगी? हर एक सेल के अंदर, बॉडी के हर एक सेल के अंदर एनर्जी प्रोड्यूस होगी। और इसका मतलब है कि हर एक सेल को फ्यूल चाहिए एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए, और हमारी बॉडी का जो फ्यूल होता है वो है ग्लूकोज। तो फ़ूड के ऑक्सीडेशन से जो ग्लूकोज, फ़ूड के ब्रेकडाउन से जो भी ग्लूकोज बनेगा, ये ग्लूकोज ब्लड के थ्रू पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट होगा, हर एक सेल के अंदर पहुंचेगा। सेल के अंदर इसका ब्रेकडाउन होगा, CO2 release होगी, और मतलब CO2 हो गया ये वेस्ट प्रोडक्ट। तो अब हमारी बॉडी को CO2 को बाहर निकालना है तो वो भी ब्लड के थ्रू ट्रांसपोर्ट होके निकलेगा, है ना। तो ब्लड में CO2 dissolve हो जाएगी, लंग्स तक आएगी, फिर लंग्स में एक्सचेंज होगा गैसेस का और ये जब हम सांस लेंगे तो CO2 बाहर निकल जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आप देख पा रहे हो कि ये सारी प्रोसेस हमारी बॉडी के लिए बहुत जरूरी है। तो जो ये आपका सर्कुलेटरी सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम का काम क्या है? सर्कुलेटरी सिस्टम का काम है कि कि न्यूट्रिएंट का ट्रांसपोर्ट करे, वेस्ट प्रोडक्ट का ट्रांसपोर्ट करे और इसको हमारे सिस्टम से हटाए, ठीक है। तो ये हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम के काम है, ठीक है, क्लियर। यहाँ पे मैंने आपको सेल का स्ट्रक्चर दिखा रखा है, तो आप देख रहे हो सेल के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट, पार्ट्स हैं, वेसिकल्स हैं, सेंट्रियोल, माइटोकॉन्ड्रिया, माइक्रोट्यूब्यूल, ठीक है, cell membrane, Golgi body, endoplasmic reticulum, जिनके अपने अलग-अलग फंक्शंस हैं जिनको हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हम बात करते हैं ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन के बारे में, है ना। तो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, जैसा कि मैंने इसके बिगनिंग में बताया था कि यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं photosynthesis, ठीक है। तो ये जो टर्म है photosynthesis, ये जो टर्म photosynthesis है, पहले हम इसकी बात करेंगे कि ये इस टर्म का मतलब क्या है, photosynthesis टर्म का क्या मतलब है। तो इसको हम दो पार्ट में ब्रेक करते हैं। पहला तो ये आपका फोटो है, फोटो का मतलब है लाइट। दूसरा पार्ट है आपका सिंथेसिस, मतलब फॉर्मेशन। तो यहाँ पे लाइट की सिंथेसिस नहीं हो रही है, लाइट का फॉर्मेशन नहीं हो रहा है, यहाँ पे फॉर्मेशन किसका हो रहा है, फूड का। तो बेसिकली लाइट की हेल्प से फूड बनाने की प्रोसेस को हम यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, photosynthesis. लाइट की प्रेजेंस में फूड के सिंथेसिस की जो प्रोसेस है इसको हम बोल रहे हैं photosynthesis, ठीक है। तो एक ये आपका सन है और यहाँ से लाइट आ रही है, सनलाइट आ रही है, ठीक है। और इस प्लांट के अंदर जो लीव्स हैं, लीव्स के अंदर आपको पता है कि क्या होता है, कौन सा पिगमेंट होता है, क्लोरोफिल। लीफ के अंदर क्या है आपका, क्लोरोफिल पिगमेंट है। और ये जो क्लोरोफिल पिगमेंट है लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है और photosynthesis की प्रोसेस को स्टार्ट करता है, ठीक है। तो photosynthesis की प्रोसेस में दो पार्ट रहेंगे इसमें, एक को हम बोलते हैं डार्क रिएक्शन और एक को हम बोलते हैं लाइट रिएक्शन, ठीक है। तो ये लाइट रिएक्शन लाइट की प्रेजेंस में होगी ठीक है, डार्क रिएक्शन लाइट की एब्सेंस में होगी, ठीक। और इन दोनों प्रोसेस को जॉइंटली हम क्या बोलने वाले हैं, photosynthesis. तो photosynthesis में दो पार्ट हैं, एक लाइट रिएक्शन है, एक डार्क रिएक्शन है, ठीक है। तो आपका लाइट रिएक्शन में जो आपका बनता है वो एटीपी बनती है, एनएडीपीएच बनता है, ठीक है, एनएडीपीएच बनता है, और ये दोनों के दोनों एनर्जी रिच कंपाउंड है। एनएडीपीएच को हम मोर करेक्टली एनएडीपीएच2 लिखते हैं, और जब ये ब्रेकडाउन होगा तो ये 3 एटीपी प्रोड्यूस करता है, इसकी वैल्यू 3 एटीपी के इक्वल होती है, ठीक है। तो ये जो high energy rich compound, high, energy rich compound जो यहाँ पे बनते हैं, इनका यूटिलाइजेशन होता है आपका डार्क रिएक्शन के अंदर, ठीक है। तो डार्क रिएक्शन में एटीपी एनएडीपीएच यूज होंगे और यहाँ पे आपका ग्लूकोज बनेगा, और फिर ग्लूकोज का पॉलीमराइजेशन होगा और ग्लूकोज के पॉलीमराइजेशन से आपका सुक्रोज बनेगा, ठीक है। और ये सुक्रोज, अ, प्लांट के अंदर स्टोर हो जाएगा एज अ स्टोरेज फूड, ठीक है। तो ये आपका photosynthesis की प्रोसेस है। तो मैंने आपको सारे मेन इवेंट इसमें बता दिए हैं कि लाइट आती है, लाइट ये लीफ पे स्ट्राइक करेगी, कार्बोहाइड्रेट प्रोड्यूस करेगी, और इसके अलावा photosynthesis का बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन होता है, है ना, और ऑक्सीजन हमारे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है, इसके बिना हम सर्वाइव नहीं कर सकते। और photosynthesis के लिए जो रॉ मटेरियल है वो कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर है। तो ये वाटर को प्लांट सॉइल से एब्जॉर्ब करते हैं और CO2 को जो प्लांट एटमॉस्फेयर से लेते हैं। कहाँ से लेते हैं? एटमॉस्फेयर से, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर की हेल्प से सनलाइट की प्रेजेंस में photosynthesis होगी, इसमें कार्बोहाइड्रेट बनेगा और ऑक्सीजन रिलीज होगी। तो ये photosynthesis की रिएक्शन की समरी है जो आपको याद करनी है, ठीक है। नेक्स्ट, ठीक है, पहले ऐसा बोलते थे कि जो photosynthesis की प्रोसेस है तो इसमें आपका बन रहा था कार्बोहाइड्रेट, है ना। क्या बन रहा था? अभी अभी हमने बात करी है कि यहाँ पे आपका कार्बोहाइड्रेट बन रहा था, और कार्बोहाइड्रेट को बोलते थे कि ये कार्बन के हाइड्रेट हैं, तो ऐसे हम बोल सकते हैं सी एक्स एच टू ओ का होल वाई या होल एन भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये हो गया आपका कार्बन, और ये है वाटर, तो, तो इसलिए ये हो गया हाइड्रेट। तो ऐसा बोला गया था कि जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो कार्बन के हाइड्रेट हैं, ठीक है। तो ये ओल्ड डेफिनेशन थी कार्बोहाइड्रेट की, अब ये डेफिनेशन एप्लीकेबल नहीं है। तो बेसिकली मैं ये बताने वाला था आपको कि ये कार्बोहाइड्रेट टर्म कहाँ से आया, ठीक है। तो कहाँ से आया? कार्बोहाइड्रेट को वाटर का हाइड्रेट बोला गया था कि उनको हम इस फॉर्मूले की फॉर्म में लिख सकते हैं, लेकिन जितने भी कार्बोहाइड्रेट हैं अभी तक जो डिस्कवर हुए हैं या जिनको हम जानते हैं उन सबको हम इस फॉर्म में नहीं लिख सकते। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सारे के सारे कार्बोहाइड्रेट वाटर के हाइड्रेट की तरह नहीं होते हैं और ये जो हाइपोथेसिस है गलत प्रूव हो गई, ठीक है। लेकिन जो कार्बोहाइड्रेट नाम है वो अभी भी यूज में है। हम बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, ये दोनों रिएक्ट करते हैं photosynthesis की प्रोसेस में और ये ग्लूकोज बनाते हैं, ठीक है। तो आपको ग्लूकोज का फार्मूला याद रखना है C six H twelve O six, ठीक है। और ये इक्वेशन याद रखनी है, ये आपकी मेन इक्वेशन है। एग्जाम में अगर photosynthesis पूछा जाता है तो आपको अदर डिटेल्स के साथ साथ ये वाली इक्वेशन भी वहां पे लिखना है। और ये सनलाइट की प्रेजेंस में हो रहा है, ऑक्सीजन रिलीज हो रही है, ठीक है। तो हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि इस इक्वेशन से हमें ये पता लग रहा है कि CO2 consume हो रही है और हम जब सांस लेते हैं तो CO2 produce करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी CO2 हम प्रोड्यूस करके एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रहे हैं वो CO2 हमारी क्या हो जा रही है, प्लांट कंज्यूम कर ले रहे हैं उस CO2 को और उसको शुगर में चेंज कर दे रहे हैं। तो इस तरह का ये साइकिल चलता रहता है। एनिमल रेस्पायर करके CO2 produce करते हैं, उस CO2 को प्लांट कंज्यूम कर लेते हैं और ऑक्सीजन रिलीज करते हैं और उस ऑक्सीजन को हम एनिमल फिर से कंज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह का ये साइकिल चलता रहता है नेचर में, ठीक है। हाँ, तो आजकल आप ग्लोबल वार्मिंग के बारे में बहुत ज्यादा सुन रहे होंगे, ठीक है। तो जब तक एनिमल और प्लांट ये कर रहे थे, CO2 release कर रहे थे, तो एनवायरनमेंट में एक बैलेंस था, ठीक है। लेकिन अब क्या हुआ है कि हमने व्हीकल्स को यूज करना शुरू कर दिया, तो जो कार्बन मतलब फॉसिल फ्यूल सॉइल के अंदर था, अर्थ क्रस्ट के अंदर था, हमने उसको निकाला और उसको जलाना शुरू कर दिया in the form of diesel and petrol, ठीक है। तो अब क्या हुआ है कि ये जो कार्बन का जो बैलेंस है ये डिस्टर्ब हो गया है। तो कार्बन का बैलेंस डिस्टर्ब होने की वजह से, कार्बन का बैलेंस बिगड़ने की वजह से ग्लोबल वार्मिंग की प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। क्योंकि जो CO2 है, CO2 heat को रिटेन करता है। अर्थ का जो टेम्परेचर प्रेजेंट टाइम पे है वो uh, किस वजह से है? क्योंकि अर्थ के अराउंड गैस का एक ब्लैंकेट है और इस ब्लैंकेट का जो मेन कंट्रीब्यूटर है वो CO2 है। तो जो भी हीट सनलाइट के थ्रू आती है वो अर्थ को इजीली एस्केप नहीं कर पाती है। इसकी वजह से अर्थ का टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ जाता है और कांस्टेंट रहता है, ठीक है। तो अगर अगर CO2 नहीं होगी, एटमॉस्फेरिक गैसेस नहीं होंगी, तो अर्थ पे कंडीशन रहने लायक नहीं होंगी, क्योंकि अर्थ का टेम्परेचर बहुत कम हो जाएगा, ठीक है। तो एक तरह से जितनी भी गैसेस हैं जिनको हम आज ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल मान रहे हैं, तो वो खराब नहीं है, लेकिन अगर उनका परसेंटेज बढ़ रहा है, उनका लेवल कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है, तो अर्थ के ऊपर और ज्यादा हीट इकट्ठी हो जाएगी और उसकी वजह से क्या होगा, आ, उसकी वजह से पोलर आइस कैप मेल्ट हो जाएंगे। जो एरियाज लो लाइंग एरियाज हैं, जो सी के किनारे हैं, वहाँ पे बाढ़ भी आ सकती है, पानी ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए हमें क्या करना है, हमें फॉसिल फ्यूल का यूज़ कम करना है ताकि ग्लोबल वार्मिंग ना हो और हम सेफली अर्थ पे रह सकें, ठीक है। इसके बाद हम अगला टॉपिक पढ़ते हैं, न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बीइंग। क्या पढ़ने वाले हैं? न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बीइंग, ठीक है। न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बीइंग हमें पढ़ना है। तो इसके पहले हम आ, सारे स्ट्रक्चर समझने की कोशिश करेंगे कि ह्यूमंस के अंदर कौन-कौन से स्ट्रक्चर हैं जो हमारे न्यूट्रिशन की प्रोसेस में हेल्प करेंगे। तो ये आप आ, समझ ही सकते हो, एक ये आपका फेस है, है ना, यहाँ पे आपके लिप्स हैं और इधर से आप फूड, है ना, ये फूड का एंट्री पॉइंट है, आपके माउथ की ओपनिंग है। इसके बाद है टीथ। तो ये जो टीथ होते हैं, टीथ का काम क्या होता है? मैस्टिकेशन ऑफ फूड। टीथ का काम क्या है? Mastication of food, basically chewing of food, ठीक है। तो टीथ का काम है च्यूइंग, और टीथ और टंग दोनों मिलके, ठीक है, टीथ और टंग दोनों मिलके क्या करते हैं? फूड का मैस्टिकेशन करते हैं। फिर आपका ये फूड यहाँ अंदर की तरफ जाता है तो एक बोलस बना लेता है, ऐसे बॉल जैसा बना लेता है, और इस बॉल को हम बोलते हैं बोलस। क्या बोलते हैं? बोलस, ठीक है। अब इसमें क्या होने वाला है, यहाँ पे दो ट्यूब है, ये पीछे वाला जो ट्यूब है ये वाला, इसको बोलते हैं इसोफेगस, और इधर वाला जो ट्यूब है ये आपका विंड पाइप है। क्या है ये? विंड पाइप। और इसका दूसरा नाम भी है ट्रैकिया भी आप इसको बोलते हो। तो ये जो ट्रैकिया और विंड पाइप है, ये है आपका एयर के लिए, है ना। तो ये आपकी नेजल कैविटी है, मैं एयर का रास्ता बता रहा हूँ। ये ग्रीन कलर का जो रास्ता है ये एयर का है। तो नेजल चेम्बर्स से होते हुए ये एयर ऐसे जाती है और इस तरह से यहाँ पे एंटर करेगी, कहाँ पे? विंड पाइप के अंदर, और यहाँ से लंग्स के अंदर एयर चली जाती है, ठीक है। अब सॉरी, ये मुझे फिर से रिपीट करना पड़ जाएगा। ठीक है, फिर से देखिए, तो एयर यहाँ से एंटर कर रही है, है ना, और ये ट्रैकिया से कहाँ जा रही है? लंग्स की तरफ। आप जो खाना खा रहे हो, है ना, ये ब्लू कलर से मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, तो ये जो आपने खाना खाया, यहाँ पे है आपका एपीग्लॉटिस। क्या है? एपीग्लॉटिस। और ये वाली जो ओपनिंग है इसको हम बोलते हैं ग्लॉटिस। तो ग्लॉटिस की ओपनिंग को हम क्या बोलते हैं? एपीग्लॉटिस बोलते हैं। ग्लॉटिस की ओपनिंग को क्या बोलते हैं? एपीग्लॉटिस, ठीक है। तो ये जो एपीग्लॉटिस होता है ये कार्टिलेज का बना हुआ स्ट्रक्चर है। किसका बना हुआ है? कार्टिलेज का बना हुआ स्ट्रक्चर है, और ये विंड पाइप के लिए कवरिंग की तरह काम करता है, ठीक है। तो अब एक चीज आप देख रहे होगे यहाँ पे कि एयर आएगी तो वो ऐसे ऐसे आके ऐसे जाएगी, फूड आएगा तो वो ऐसे आके ऐसे जाएगा ईसोफेगस के अंदर, ठीक है। तो इसका मतलब है कि इस रास्ते में यहाँ पे थोड़ी सी कंफ्यूजन है कि फूड किधर जाएगा, एयर कहाँ जाएगी। तो ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होती है? ये जो आपका एपिग्लॉटिस है, ये वाला पार्ट, ये मूव कर सकता है। तो जब ये इधर ऐसे आएगा, है ना, तो इधर आने से क्या हो जाता है? बंद हो जाता है, ठीक है। तो ये कैसे बंद होगा? आपका ये जो फूड है ये बोलस और आगे आएगा, फिर यहाँ पे आएगा, तो एपिग्लॉटिस की टिप को थोड़ा सा पुश करेगा तो ये एपिग्लॉटिस बंद हो जाएगा। बंद हो जाएगा मतलब है कि फूड के लिए ये वाला रास्ता बंद है। अब फूड कहाँ चला जाएगा आपका? ईसोफेगस के अंदर। अब जैसे ये फूड पास हुआ तो ये फिर से अपना खुल जाएगा ये वाला एरिया, ठीक है। तो एयर जो जैसे जा रही थी वापस से फिर से एयर जाने लग जाएगी, ठीक है। क्लियर हो गई इतनी सारी बातें, ठीक है। अब नेजल कैविटी की अगर बात करिए तो इसके बारे में भी थोड़ी सी बातें कर लेते हैं कि आ, ये आपकी बॉडी का एक तरह से एयर कंडीशनर है, ठीक है। तो आपने देखा होगा आपके घर में जो एयर कंडीशनर है ये क्या करता है? टेम्परेचर मेंटेन करता है, है ना। तो जो भी आउटसाइड एयर है तो हमारे नोज का पहला काम है कि उसका टेम्परेचर मेंटेन करे। क्या करे? टेम्परेचर मेंटेन करे।
ठीक है, तो पहला काम है कि एयर का टेम्परेचर मेंटेन करता है, एयर को क्लीन बनाता है, क्योंकि एयर के अंदर क्या हो सकता है, डस्ट पार्टिकल हो सकते हैं, एयर के अंदर बैक्टीरिया हो सकते हैं। तो ये बैक्टीरिया और डस्ट पार्टिकल को फिल्टर करता है। इनको फिल्टर करने के लिए नोज के अंदर होते हैं हेयर, और हेयर के अलावा होती है म्यूकस मेम्ब्रेन। ठीक है, तो म्यूकस मेम्ब्रेन और हेयर की हेल्प से जो भी एयर आपके नोज से एंटर करती है वो क्लीन हो जाती है, और नोज के अंदर हाई ब्लड सप्लाई होती है। ठीक है, हाई ब्लड सप्लाई होती है। तो ब्लड सप्लाई की वजह से, रिच ब्लड सप्लाई होने की वजह से क्या होने वाला है कि जो भी एयर है वो यहाँ से जब पास होगी तो ब्लड और उस एयर के बीच में हीट का एक्सचेंज होता है। तो अगर बाहर की एयर कोल्ड है तो ये वार्म होके जाती है, ठीक है, और अगर बाहर की एयर हॉट है तो ये थोड़ी सी कूल होके जाती है। तो ये दोनों ही काम कौन कर रहे हैं, ब्लड कर रहा है, ब्लड के थ्रू एक्सचेंज हो रहा है। तो इस पॉइंट के बियॉन्ड जब भी एयर जाएगी तो क्या होगा, वो फिल्टर होके जाएगी और उस एयर का टेम्परेचर बॉडी के टेम्परेचर के बराबर होके जाएगा। तो दोनों ही कंडीशन में हमारी, हमारे जो नेजल चैम्बर है वो एयर कंडीशनिंग का काम करते हैं, टेम्परेचर मेंटेन करते हैं, उसको क्लीन भी करते हैं, तो उसमें से डस्ट और बैक्टीरिया को हटा देते हैं। ठीक है, क्लियर है ये बात? ठीक है, तो हम वापस से डाइजेशन पे आते हैं अब। तो अब हम बात करते हैं टीथ की। तो हमारे पास चार तरह के टीथ हैं। कितने तरह के हैं? चार तरह के। तो उनको हम बोलते हैं इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर। ये चार तरह के टीथ हैं। ठीक है, तो इनका मैं ऑर्गेनाइजेशन आपको बताता हूँ कि ये किस तरह से ऑर्गेनाइज है। अगर ये आपका जॉ बोन है और इसको मैं यहाँ से काट दूं, ठीक है, तो ये मैंने मान लिया कि आपका ये लोअर जॉ है और मैं एक और एक ग्रीन वाला लाइन बना रहा हूँ, ये आपका अपर जॉ है। ठीक है, तो लोअर जॉ और अपर जॉ दोनों में ही जो आपके टीथ का अरेंजमेंट है वो एक जैसा है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे ऐसे लिख देता हूँ, incisor, canine, premolar, molar, incisor, canine, premolar, molar. इनको भी ऐसे लिख देता हूँ, incisor, canine, premolar, molar, incisor, canine, premolar, molar. ठीक है, तो आप देखोगे कि ये चारों के चारों एक जैसे हैं, है ना। तो हम ज्यादा अगर हम ऐसे याद रखेंगे कि पहले मोलर आते हैं, प्री मोलर, फिर कैनाइन, फिर इंसीजर, फिर इंसीजर, फिर, तो ये डिफिकल्ट हो जाएगा। तो इसको आसानी से याद रखने के लिए हम क्या करते हैं कि जब ये दोनों हाफ एक जैसे हैं तो केवल एक हाफ को याद रख लेते हैं, ठीक है। और इसी को हम क्या बोलते हैं, डेंटल फार्मूला। तो हमारा जो डेंटल फार्मूला होता है two one two three divided by two one two three. इसका मतलब है कि हमारी बॉडी में, ठीक है, फोर इंटू टू मतलब एट इंसाइजर हैं, और टू इंटू टू मतलब फोर कैनाइन है, फोर इंटू टू मतलब एट प्रीमोलर है, और सिक्स इंटू टू मतलब ट्वेल्व मोलर टीथ हैं। तो ये हमारे टीथ का ऑर्गेनाइजेशन है एडल्ट ह्यूमन बीइंग का, और जिसको हम क्या बोल रहे हैं, जिसको हम क्या बोल रहे हैं कि ये हमारा डेंटल फार्मूला है। क्या है? डेंटल फार्मूला, ठीक है, क्लियर है। अगर हम डेंटल फार्मूला किसी चाइल्ड की बात करते हैं, ठीक है, टेन ईयर ओल्ड की बात करते हैं, तो उसमें क्या होता है, two one zero two two one zero two. तो ये formula ten year old child का है, ठीक है, ये टेन ईयर ओल्ड चाइल्ड का है। तो इसमें आप देखो क्या मिसिंग है, प्री मोलर मिसिंग है, प्री मोलर मिसिंग है, और जो मोलर टीथ हैं वो दो हैं केवल, है ना। किसी भी साइड पे देखोगे तो दो हैं, अगर टोटल नंबर इनका आठ है तो मतलब फोर मोलर टीथ कम है और प्री मोलर बिल्कुल नहीं है, ठीक है, क्लियर है। Two one zero two, two one zero two, ठीक है। किसी किसी बुक में ये two one two, two one two भी लिखा होता है, तो सेम ही बात है, ठीक है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कौन से वाले मिसिंग है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसकी। अच्छा, आप लोग मिठाई बहुत खाते होंगे राइट, बचपन में खूब चॉकलेट खाते हो आप लोग, ठीक है। तो जब आप चॉकलेट खाते हो तो क्या होता है कि आप बोलते हो कि दांतों में कीड़ा लग गया, ऐसा बोलते हो ना, तो दांतों में कीड़ा नहीं लगता है, ठीक है, दांतों में प्रोटोजोअन लगता है। और जो मोस्ट कॉमन प्रोटोजोअन है वो होता है आपका जिंजीवेलिस। तो एक जिंजीवेलिस नाम का प्रोटोजोअन होता है जो आपके दांतों में जनरली लगता है, ठीक है, और उससे आपके दांत जो होते हैं ऊपर ऐसे ब्लैक हो जाते हैं, ठीक है। तो ये होता कैसे, ये पहले ऐसे ब्लैक ब्लैक हो जाएगा, तो ये होता कैसे है पहले वो बताता हूँ आपको। आपने चॉकलेट खा ली, ये चॉकलेट आपके दांत में लग गई, आपने सोने से पहले ब्रश नहीं करा तो चॉकलेट आपके इधर रह गई। अब क्या होगा कि जिंजीवेलिस यहाँ पे अपना घर बना लेगा आपके माउथ के अंदर आके, इस चॉकलेट के नीचे, ठीक है, और ये चॉकलेट खाता रहेगा, एसिड सिक्रीट करेगा, तो उससे आपके दांतों की जो सबसे ऊपर वाली लेयर है, है ना, तो ये डैमेज होने लग जाएगी, ये लेयर डैमेज होने लग जाएगी। तो फिर क्या होगा कि कुछ टाइम बाद, कुछ महीनों बाद आप देखोगे कि यहाँ पे एक ब्लैक स्पॉट बन जाता है, तो यहाँ पे ऐसे ब्लैक ब्लैक स्पॉट बन जाएगा। आप फिर भी इग्नोर करोगे तो थोड़े टाइम में आपको पानी भी ठंडा गर्म लगने लग जाएगा। ठंडा गर्म पानी लगने से मतलब है कि जब भी आप कोई ठंडा खाओगे तो आप ऐसे दांत पकड़ के रह जाओगे, ठीक है। तो इस तरह का, इस तरह की प्रॉब्लम आप फेस करने लग जाओगे। फिर क्या होगा, धीरे धीरे उस एसिड की वजह से ये पूरा आपका ये टीथ का ये वाला पार्ट है वो डैमेज हो जाएगा, ब्रेक होने लग जाएगा, ठीक है। फिर अचानक से किसी दिन ये वाला पार्ट टूट जाएगा, तो आपका ये जो पल्प कैविटी है टीथ की ये एक्सपोज हो जाएगी। फिर ये बैक्टीरिया इधर चले जाएंगे, फिर तो बहुत प्रॉब्लम होने वाली है आपको, क्योंकि ये जो बैक्टीरिया है ये नर्व एंडिंग को अफेक्ट करेंगे और फिर आपको बहुत सेंसेशन होगा, बहुत पेन होगा, ठीक है। फिर आप कुछ नहीं कर पाओगे। फिर डॉक्टर के पास जाओगे, फिर डॉक्टर आपका रूट कैनाल ट्रीटमेंट करके ये सारी पल्प कैविटी है इसको क्लीन कर देगा, फिर बाद में इसको फिलिंग कर देगा। कैसे फिलिंग कर देगा? सीमेंटिंग मटेरियल से इसको फिल कर देगा, ठीक है। और कई बार तो आप ये, आ, ये, ये जो रूट कैनाल ट्रीटमेंट होता है काफ़ी पेनफुल होता है, ठीक है। मेरा भी ऐसे देखोगे ना तो मेरे अंदर के दो दांत गायब हैं यहाँ के। क्यों? आ, मैंने रूट कैनाल ट्रीटमेंट शुरू करवाया था बचपन में, ठीक है। फिर मेरे से नहीं हुआ, मुझे टाइम नहीं मिला, तो मेरे दांत ऐसे ही रह गए। फिर धीरे धीरे वो टूटते चले गए, टूटते चले गए, फिर लास्ट में थोड़े थोड़े बचे। तो जब मुझे बहुत पेन हुआ तो मैं डेंटिस्ट के पास गया, तो उन्होंने बोला कि अब इनको बचा नहीं सकते, उखाड़ के फेंक सकते हैं। तो मैंने कहा ठीक है, तो उन्होंने उनको उखाड़ के फेंक दिया, ठीक है। तो आपके साथ भी ऐसा हो सकता है, क्योंकि आप अगर मीठा ज़्यादा खाओगे, ब्रश नहीं करोगे दोनों टाइम, तो आपको ऐसे ही होगा, ठीक है। डेंटल कैरीज हो जाएंगे, फिर ये आपके ठीक नहीं होंगे, फिर आपके दांत धीरे धीरे डैमेज हो जाएंगे, ठीक है। तो कितने लोग बोलते हैं कि ब्रश करेंगे? दो टाइम ब्रश करना है, ठीक है, सोने से पहले और सुबह उठ के, दोनों टाइम। गुड, ठीक है। इसके बाद आ, ये बात हो गई हमारी डेंटल कैरीज की। और अब मैं आपको बताता हूँ कि टूथ का स्ट्रक्चर, ये मुझे वैसे पहले बताना चाहिए था बट एनीवेज। तो सबसे ऊपर वाला जो पार्ट है जो आपको दिखता है इसको हम क्राउन बोलते हैं, और जो गम के अंदर जो रहता है इसको हम रूट बोलते हैं, और इन दोनों का जो बचा हुआ बीच का पार्ट है इसको हम नेक बोलते हैं। तो इस तरह से तीन पार्ट हैं। और इनेमल की कवरिंग होती है इस क्राउन के ऊपर, और enamel one of the hardest substance है, है ना। तो इसलिए हम अखरोट भी खा लेते हैं और चने भी खा लेते हैं, कुछ भी खा लेते हैं, क्योंकि ये जो इनेमल है बहुत ही हार्ड सब्सटेंस होता है। इनेमल के नीचे डेंटाइन है, इसके नीचे पल्प कैविटी है, फिर यहाँ पे आपके ये रूट्स हैं, रूट के अंदर ये ब्लड सप्लाई है थोड़ी सी और थोड़े से नर्व एंडिंग है जिससे हमें सेंसेशन होता है और इस टीथ को न्यूट्रिएंट मिलते हैं, ठीक है। फिर ये आपकी बोन है, ये जॉबोन है, जॉबोन के अंदर टीथ ऐसे एम्बेडेड रहते हैं, इन सॉकेट के अंदर रहते हैं, ठीक है। इन सॉकेट के अंदर आपके टीथ रहते हैं और इसीलिए यहाँ पे हमारे टीथ की तीन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी भी होती हैं, अगर आपने सुना हो तो। एक तो ह्यूमन के जो टीथ हैं वो हेट्रोडोंट हैं। हेट्रोडोंट मतलब हमारे में चार वेराइटी के टीथ हैं, है ना, incisor, canine, premolar and molar. तो इसलिए हम बोलते हैं कि हम हेट्रोडोंट होते हैं। दूसरा, हम थीकोडोंट हैं। कैसे हैं? थीकोडोंट। थीकोडोंट का मतलब है कि हमारे जो टीथ हैं वो जॉ बोन के अंदर एम्बेडेड रहते हैं, थीका के अंदर लोकेटेड है, तो इसलिए हम बोलते हैं लोकेटेड इन जॉ बोन, ठीक है। इसके बाद जो आखिरी बात है, हम लोग डायफायोडोंट होते हैं। डायफायोडोंट का मतलब है कि हमारे जो टीथ हैं वो लाइफ में दो बार आते हैं। हमारे जो टीथ हैं वो लाइफ में दो बार आते हैं, ठीक है। तो आपको पता है एक को हम मिल्क टीथ बोलते हैं और एक को परमानेंट टीथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मिल्क टीथ और परमानेंट टीथ। तो दो तरह के टीथ हम बोलते हैं। समझ में आ गई सारी बातें? क्लियर है ये वाला पार्ट? कोई डाउट यहाँ तक? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। फिर हम बात करते हैं कि हमारी बॉडी में जो, जो भी फूड हम ले रहे हैं वो कैसे जा रहा है। तो सबसे पहले जैसा मैंने आपको बताया कि टीथ मैस्टिकेट करेंगे फूड को। इसके अलावा जो आपका ये माउथ है, ये सपोज ये आपका माउथ है, तो यहाँ पे आपके कुछ ग्लैंड्स हैं, है ना, सलाइवरी ग्लैंड बोलते हैं। कुछ यहाँ पे चीक के पास होंगे पैरोटिड ग्लैंड, और ये टंग के नीचे होंगे जिसको हम बोलते हैं सबलिंगुअल ग्लैंड, ठीक है। तो ये जो भी आपकी पैरोटिड ग्लैंड और सबलिंगुअल ग्लैंड है, है ना, ये सारी क्या करेंगी, ये सिक्रीट करेंगी स्लाइवा। तो इनसे निकलेगा स्लाइवा। स्लाइवा के अलावा, स्लाइवा के अलावा इनमें होता है कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिंग एंजाइम। क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिंग एंजाइम, ठीक है। तो सलाइवरी एमाइलेज, इसका दूसरा नाम है टाइलिन, इसका एक और नाम है सलाइवरी एमाइलेज।
ठीक है, तो ये जो सलाइवरी एमाइलेज होता है ये स्टार्च का डाइजेशन करता है। किसका डाइजेशन करता है? स्टार्च का। ठीक है, तो हमारे माउथ के अंदर ही थर्टी परसेंट स्टार्च का डाइजेशन कंप्लीट हो जाता है। कितने परसेंट? थर्टी परसेंट स्टार्च का डाइजेशन माउथ में ही कंप्लीट हो जाता है। तो आ, क्या होने वाला है माउथ के अंदर कि जो टीथ हैं वो फूड को चबाएँगे, ठीक है, क्रश करेंगे, उसमें सलाइवा मिक्स होगा, ठीक है, फिर फूड बोलस की फॉर्म में बन जाएगा, फिर ये बोलस है वो आगे जाएगा और कहाँ जाएगा ये? ईसोफेगस के अंदर। तो ईसोफेगस के अंदर जब ये फूड इंटर करेगा ये बोलस की फॉर्म में, ठीक है, ईसोफेगस के अंदर जब ये फूड बोलस की फॉर्म में इंटर करेगा तब क्या होने वाला है, ठीक है, तो ये एक बोलस है। तो एक खास तरह का मूवमेंट होता है ईसोफेगस में और इनफैक्ट पूरे इंटेस्टाइन में होता है, ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं पेरिस्टालसिस और इस, इसको हम बोल सकते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, ठीक है। तो इस पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट में क्या होगा कि जैसे ही बोलस इस पार्ट पे आया तो इसके नीचे वाली जो लेयर है, इसके नीचे वाली जो लेयर है ये थोड़ी सी ओपन हो जाएगी। थोड़ी सी ओपन हो जाने का मतलब है कि ये थोड़ी सी ब्रॉड हो जाएगी, तो ये बोलस यहाँ से शिफ्ट होके थोड़े से नीचे आ जाएगा और ऊपर वाली जो लेयर है कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी। अब सेम आगे होगा, नीचे थोड़ा सा और खुल जाएगी और ऊपर ये फिर से कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी। तो इस तरह से आप देख सकते हो, ऐसे जैसे बोलस इधर है, इधर से कॉन्ट्रैक्ट हुआ, नीचे वाला थोड़ा सा रिलैक्स हुआ, तो ये फूड थोड़े आगे बढ़ गया, ठीक है। फिर इधर पे कॉन्ट्रैक्शन और इसके थोड़े नीचे फिर रिलैक्सेशन, रिलैक्सेशन, तो ये थोड़े और नीचे चला गया। तो ऐसे ऐसे करके जो फूड है वो इसमें चलता जाता है और ये अल्टीमेटली कहाँ पहुँच जाता है? स्टमक के अंदर, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट ईसोफेगस में होता है। फूड का जो ट्रांसपोर्ट है वो माउथ के एंड से लेके स्टमक तक ईसोफेगस के थ्रू जाता है और किसकी हेल्प से? पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट की हेल्प से जाता है, ठीक है। क्लियर है ये बात? क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, फिर हम बात करते हैं स्टमक। तो ये जो ऊपर वाला पार्ट है, यहाँ तो ईसोफेगस जो हमने पीछे पढ़ा है यहाँ तक आता है, ठीक है। फिर यहाँ पे एक ऐसा जंक्शन मिलेगा, कौन सा जंक्शन? इसको हम बोलते हैं गैस्ट्रो ईसोफेजियल जंक्शन। और यहाँ पे एक स्फिंक्टर होता है, तो ये जो स्फिंक्टर होता है एक तरह की ये गार्डिंग मसल है, ठीक है, ये एक तरह की क्या है, गार्डिंग मसल है। तो इसका मतलब है कि ईसोफेगस से जो भी कंटेंट आ रहा है, ये कंटेंट ईसोफेगस का जो कंटेंट है ये इसके अंदर, ईसोफेगस का कंटेंट इसके अंदर इजीली इंटर नहीं करेगा। यहाँ पे जो गार्डिंग मसल है जब ये रिलैक्स होगी तब ये इंटर यहाँ पे करता है। तो ऊपर से जो फूड आएगा ये रिलैक्स होगी, ये अंदर जाएगा। अब क्या होगा कि अगर ये फूड किसी वजह से यहाँ से वापस जाना चाहता तो ये नहीं जा पाएगा, क्योंकि जो स्फिंक्टर है क्लोज रहेगा। तो जो गैस्ट्रो ईसोफेजियल स्फिंक्टर है, इसका नाम गैस्ट्रो ईसोफेजियल स्फिंक्टर है क्योंकि ये ईसोफेगस और गैस्ट्रो मतलब स्टमक, इन दोनों के जंक्शन पे है, तो इसलिए इसका नाम गैस्ट्रो ईसोफेजियल स्फिंक्टर है। तो ये क्या करता है कि फूड के बैकवर्ड फ्लो को प्रिवेंट करता है, मतलब स्टमक से ऊपर नहीं आ सकता, ईसोफेगस से अंदर जा सकता है लेकिन ये वापस नहीं आ सकता। तो ये चीज आपको इसमें याद रखनी है, ठीक है। इसी तरह ये स्टमक का ये वाला पार्ट है जिसको हम पाइलोरिक पार्ट बोलते हैं या पाइलोरस बोलते हैं, और यहाँ पे भी ड्यूडेनम और स्टमक के पाइलोरस के पास यहाँ पे एक जंक्शन है, है ना, और इस जंक्शन पे भी इस तरह की गार्डिंग मसल होती है, और इस मसल को हम क्या बोल रहे हैं, पाइलोरिक स्फिंक्टर, इसको हम बोल रहे हैं पाइलोरिक स्फिंक्टर। तो यहाँ पे आपका पाइलोरिक स्फिंक्टर है, ठीक है। और ये स्टमक के पार्ट हैं, जो सबसे इधर वाला पार्ट है, इस ये हार्ट के सबसे क्लोज होता है, इसको कार्डिया बोलते हैं। ये वाला पार्ट फंडस कहलाता है, ये बॉडी कहलाता है, ठीक है, और ये आपका पाइलोरिक पार्ट कहलाता है। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो ये ऐसा छोटा सी बनेगा यहाँ पे, तो इसको लेसर कर्वेचर बोलते हैं। अब ये बड़ा सी बनेगा ऐसे, तो बड़ा कर्वेचर है तो इसको ग्रेटर कर्वेचर बोलते हैं, ठीक है। तो ये इसके पार्ट हैं, ठीक, स्टमक के पार्ट हैं। तो ये सारी चीजें क्लियर हैं। अब स्टमक के अंदर एक और बात याद रख लो कि स्टमक के अंदर जो पीएच है वो एसिडिक रहता है, ठीक है। स्टमक के अंदर हाईली एसिडिक कंडीशन होती है, और स्टमक के जो वॉल है इसके अंदर गैस्ट्रिक ग्लैंड होते हैं, गैस्ट्रिक ग्लैंड एचसीएल सिक्रीट करते हैं, ठीक है, समझ आया। तो आपको सुबह सुबह ब्रेकफास्ट जरूर करना चाहिए। अगर ब्रेकफास्ट आप नहीं करते हो तो एसिडिटी हो जाती है, क्योंकि एसिड यहाँ पे इकट्ठा हो जाता है, ठीक है। खाली पेट रहने से भी एसिडिटी होती है, क्योंकि स्टमक में एसिड इकट्ठा हो जाता है, तो यहाँ पे एसिडिक कंडीशन है। प्रोटीन का थोड़ा बहुत डाइजेशन स्टमक में होता है, यहाँ पे पेप्सिन एंजाइम होता है जो कि गैस्ट्रिक ग्लैंड से सिक्रीट होता है, तो पेप्सिन एंजाइम की हेल्प से प्रोटीन का थोड़ा बहुत डाइजेशन यहाँ पे होता है, ठीक है। और इसके बाद फूड आगे पास हो जाता है ड्यूडेनम में। कहाँ पे? ड्यूडेनम में। क्लियर है बात? ठीक है।
अगले टॉपिक पे चलते हैं, ठीक है। फिर आपके यहाँ पे ड्यूडेनम के बाद आपका ये स्मॉल इंटेस्टाइन का अगला पार्ट शुरू हो जाता है, जेजुनम, ठीक है। फिर उसके बाद जेजुनम के बाद आपका इलियम, फिर ये अल्टीमेटली यहाँ पे खुलती है, कहाँ पे, लार्ज इंटेस्टाइन में। तो आपको ये बात तो बहुत पहले से पता होगी स्मॉल इंटेस्टाइन को स्मॉल क्यों बोलते हैं, क्योंकि आप देख पा रहे हो इसका डायमीटर बहुत छोटा है, तो इसलिए इसको स्मॉल इंटेस्टाइन बोलते हैं। लार्ज इंटेस्टाइन को लार्ज बोलते हैं क्योंकि इसका डायमीटर देख रहे हो बहुत बड़ा है, ठीक है। तो लार्ज इंटेस्टाइन के ये पार्ट हैं, जैसे ये ऊपर जा रहा है तो ये आपका असेंडिंग हो गया, ये सेम लेवल पे है इस तरह से, तो ये आपका ट्रांसवर्स पार्ट हो गया। और फिर ये नीचे जा रहा है तो इसको हम डिसेंडिंग बोल रहे हैं, ये डिसेंडिंग पार्ट है। और फिर इसका ये सिग्मॉइड कॉलन है और यहाँ पे रेक्टम है, ठीक है। तो असेंडिंग, ट्रांसवर्स एंड डिसेंडिंग, ये इतने पार्ट हैं इसके। कौन कौन से? असेंडिंग, ट्रांसवर्स और डिसेंडिंग, ठीक है। फिर इस वाले पार्ट को हम सिग्मॉइड बोलते हैं क्योंकि ये आप देख रहे हो एस शेप है यहाँ पे, तो इसको हम सिग्मॉइड बोलते हैं। और फिर इसके लास्ट में रेक्टम है जहाँ पे आपका फीकल मैटर इकट्ठा होता रहता है, तो इसको हम रेक्टम बोलते हैं। अब यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट निकल रहा है, आप ये देख रहे हो, इसको बोलते हैं वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। तो ये फिंगर जैसा स्ट्रक्चर है और अब हमारे में ये यूज नहीं होता, तो ये वेस्टिजियल स्ट्रक्चर, ठीक है। तो इसका मतलब है कि आ, हमारे जो एंसेस्टर थे उनमें ये यूज आता होगा। इसका जो काम था वो आ, जैसे जो ग्रास वगैरह जो होती है उनको डाइजेस्ट करने का था, लेकिन अब हम ग्रास को या सेलुलोज को डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं क्योंकि हमारा वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स काम नहीं कर रहे, ठीक है। कई बार क्या होता है, आपको ये पता होगा कि हमारी बॉडी के अंदर, इंटेस्टाइन के अंदर कुछ बेनिफिशियल बैक्टीरिया रहते हैं जो फूड के डाइजेशन में भी हेल्प करते हैं, उसके अलावा वो विटामिन भी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो कई बार क्या होता है कि कुछ बैक्टीरिया यहाँ से निकल के इसके अंदर चले जाते हैं, अपेंडिक्स के अंदर, फिर आपको एक बहुत तेज पेन होता है, ठीक है, लोअर एब्डोमेन में, जिसको हम बोलते हैं अपेंडिसाइटिस। तो इस बीमारी का नाम है अपेंडिसाइटिस, ठीक है। तो ये एक मेडिकल इमरजेंसी होती है जिसमें आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, फिर डॉक्टर इसको काट के हटा देता है, ऑपरेशन करके हटा देता है, ठीक है। तो ये ये क्या है, अपेंडिसाइटिस, ठीक है, अपेंडिक्स की बात होगी। अब इसमें हमने पीछे एक बात जो नहीं करी है वो क्या है कि जो आपकी ड्यूोडेनम है, ड्यूोडेनम के यहाँ पे पेनक्रियाज होता है। क्या होता है? पेनक्रियाज। तो पेनक्रियाज कुछ इस तरह का होता है और ये ड्यूोडेनम से कनेक्टेड होता है। और इधर पे आपका लिवर है ऊपर, ठीक है, और लिवर से ऐसे लेफ्ट और राइट हेपेटिक डक्ट आते हैं, वो दोनों मिलके ऐसे कॉमन बाइल डक्ट बनाते हैं। और इधर पे होता है आपका गॉल ब्लैडर, तो गॉल ब्लैडर की ओपनिंग भी इसी के अंदर खुलती है, ठीक है, गॉल ब्लैडर की ओपनिंग भी इसी के अंदर खुलती है।
तो यहाँ से आते हैं बाइल जूस। क्या आते हैं? बाइल जूसेस, ठीक है। और उसमें बाइल जूस के अलावा बाइल सॉल्ट भी होते हैं, और ये दोनों बेसिकली फैट के डाइजेशन में हेल्प करते हैं। तो फैट का डाइजेशन में जिस स्टेप को ये करते हैं उसका नाम होता है इमल्सिफिकेशन, ठीक है। तो ये फैट का इमल्सिफिकेशन करते हैं, इमल्सिफिकेशन करते हैं, तो ये फैट के इमल्सिफिकेशन में हेल्प करते हैं। इतनी बात समझ में आ गई है ना। पेनक्रियास से निकलते हैं पेनक्रियाटिक जूसेस। पेनक्रियाटिक जूसेस में भी कुछ एंजाइम्स होते हैं, तो वो प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट को डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये बात हो गई आपकी पेनक्रियास की। अगला, ठीक है, ये यहाँ पे आपका एक काऊ का स्टमक है, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि काऊ में जो डाइजेशन की प्रोसेस है ये हमारी तरह स्ट्रेट नहीं होती। इसमें काऊ या बफेलो क्या करते हैं कि पहले वो ग्रास खा लेते हैं या जो भी चारा है उसको खा लेते हैं, फिर वो उनके स्टमक में चला जाता है, फिर वो स्टमक से वापस आता है उनके माउथ में, फिर उसको वो चबाते रहते हैं बैठ के। हमें लगता है कि च्युइंगम खा रही है, लेकिन ऐसा नहीं है, वो च्युइंगम नहीं खाती है। जो खाना उसने खा लिया था वो वापस मुंह तक लाती है, फिर वो चबाती है, फिर वापस अंदर भेजती है, ठीक है। तो इनमें इस तरह का सर्किट होता है। जैसे ईसोफेगस है तो आप देख रहे हो इसका खाना पहले आएगा, फिर यहाँ पे स्टोर हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे स्टोर हो जाएगा। इसके बाद ये वापस से थोड़ा थोड़ा चबाएगी, फिर खाना ऐसे आएगा तीन चार, और फिर ये इंटेस्टाइन में एंटर करता है ऐसे, ठीक है। तो इस तरह से इसके स्टमक में चार पार्ट हैं, rumen, reticulum, omasum and abomasum. कौन कौन से पार्ट हैं? Rumen, reticulum, omasum and abomasum. ये आपके काऊ और बफेलो के अंदर ये पार्ट होते हैं स्टमक में, ठीक है। तो ये रूमिनेंट Digestive system है, ठीक है। कई बार क्या होता है कि आपके इंटेस्टाइन के अंदर हेलमिंथ आ जाते हैं इस तरह से, ठीक है, हेलमिंथ आ जाते हैं और ये आपकी इंटेस्टाइन को ब्लॉक कर देते हैं। इससे आपकी जो डाइजेशन की इफिशियंसी है वो कम हो जाती है, ठीक है। तो ये एक तरह से एक बीमारी है, है ना। इसको ठीक करने के लिए हमें इन वर्म को किल करने की दवाई देनी पड़ती है और उससे वर्म सारे निकल जाते हैं और आप नॉर्मल हो जाते हो, ठीक है। ठीक है, तो हमने डाइजेशन की प्रोसेस का एक पार्ट पढ़ लिया, ठीक है।
हमने इसमें क्या नहीं पढ़ा है, अभी हमने स्ट्रक्चर्स तो पढ़ लिए हैं लेकिन हमने डाइजेशन की प्रोसेस नहीं पढ़ी है। तो एक बार मैं क्विकली आपको इसका ओवरव्यू दे देता हूँ, ठीक है। तो आपने जो भी फैट जो भी फैट यूज करा या कार्बोहाइड्रेट यूज करा या प्रोटीन यूज करा, ठीक है, तो ये सारे अपने इंडिविजुअल कंस्टिट्यूएंट में ब्रेक हो जाते हैं। जैसे जो प्रोटीन है ये अमाइनो एसिड में ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट है ये आपका ग्लूकोज में ब्रेक हो जाएगा या अदर सिमिलर कंस्टिट्यूएंट में ब्रेक हो जाएगा। फैट जो होता है आपका ये फैटी एसिड या ग्लिसरॉल में ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। अब ये सारे पार्ट आपके इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब हो जाएँगे और ये फिर इंटर करेंगे सेल के अंदर। फिर सेल के अंदर होगा रेस्पिरेशन। सेल के अंदर क्या होगा? रेस्पिरेशन। और रेस्पिरेशन करने से फिर क्या होगा? आपकी एनर्जी रिलीज होगी और ये एनर्जी रिलीज होगी in the form of ATP. Energy release होगी in the form of ATP और इसके अलावा CO2 and water बनेगा, ठीक है। अगर ये एरोबिक रेस्पिरेशन है, अगर ये किसी और फॉर्म का रेस्पिरेशन है तो उसमें डिपेंडिंग ऑन की ये एरोबिक रेस्पिरेशन है या एनारोबिक रेस्पिरेशन है तो उसमें अलग तरह के प्रोडक्ट बन सकते हैं, ठीक है। तो तो ठीक है, तो आज हमने क्या कर लिया, डाइजेशन की प्रोसेस कंप्लीट कर ली। डाइजेशन कैसे होता है और कौन-कौन से स्ट्रक्चर इन्वॉल्व हैं, ये सारे हमने कर लिए। इन सबको आपको रिवाइज कर लेना है, ठीक है। और इसके बाद मैं आपको थोड़े से क्वेश्चन भेजूँगा जो आपको करने हैं। अब हम अगली क्लास में रेस्पिरेशन पढ़ेंगे, ठीक है। Okay then, thank you.